दोस्तों मेरे पास है आईफोन 12, इसका बैक ग्लास और डिस्प्ले क्रैक हो चुका था। मैं इसीलिए मैं एस्टिमेट लगाने के लिए मैं वेबसाइट में जाता हूँ, एप्पल के ऑथोराइज वेबसाइट में। वेबसाइट में जाके मैं चेक करता हूँ कि इसका ऑथोराइज एस्टिमेटेड कितना आएगा। मैं ये चेक करने के बाद आपको मैं इस वेबसाइट में आ जाता हूँ। वेबसाइट में आने के बाद इधर मैं आपको फिल करके दिखाता हूँ कि क्रैक स्क्रीन मेंशन हो करके और आईफोन 12 जो भी मेंशन करके है मेरे पास जो है फ़ोन और मेंशन करके एस्टिमेटेड गेट एस्टिमेटेड क्लिक करता हूँ। आप देख 426.83 डॉलर दिखा रहा है दोस्तों। ये क्या है? इसका 36,000 कुछ आसपास लग रहा है मेरे को लग रहा है। मैं इसका इंडिया में आपको क्लिक करके देता हूँ। इंडिया में आपको मैं कितना रहेगा इसका प्राइस सेलेक्ट करने के बाद मैं वही चीज़ करता हूँ कि आपको वेबसाइट में जाके इंडिया सेलेक्ट करके बाद में आपको इधर देख रहा है इंडिया सेलेक्ट कर देता हूँ मैं। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद फिर से नीचे आता हूँ, गेट एस्टिमेटेड करने के क्लिक करके बाद में इधर दिखा था डिस्प्ले क्रैक हो चुका है, वो डिस्प्ले क्रैक डाल देता हूँ। बाद में उसको आईफोन 12 लगा लेता हूँ और नीचे पे आईफोन 12 भी लगा लेता हूँ। गेट एस्टिमेट करने के बाद दिखा रहा है कि 25,500 आपको दिखा रहा है कि डिस्प्ले क्रैक होने के लिए,
साले को छोड़ूँगा नहीं।
मतलब इसका हद नहीं है अब दोस्तों। इसका मॉडल आपको कम्प्लीटली डिसकंटिन्यू हो गया है। आईफोन 12 एप्पल ने कब खुद ही डिसकंटिन्यू कर दिया है, फिर भी इसका बैक और सिर्फ डिस्प्ले टूटने के लिए रेडी होता है 25,000। इसका नया फ़ोन आएगा थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड में आपको ये नया फ़ोन मार्केट में मिल जाएगा। पता नहीं इसका आ, क्या रीज़न है, एप्पल पता नहीं क्या इसका क्या रीज़न देता है कि इतना मैं डिसकंटिन्यू होने के बाद भी उसका डिस्प्ले का कॉस्ट ही 25,000 लगा के रखा है। यही लूट मचा के रखा है दोस्तों, क्योंकि कुछ कुछ लोग ई एम आई लोन भी करके फ़ोन ले लेते हैं, बाद में कुछ डैमेज होने के बाद उसका और घाटा लग जाता है कि सिर्फ डिस्प्ले के लिए 25,000 पे करो और बैक ग्लास गया तो आपको 35,000 पे करने के लिए बोलेगा। क्या है पता नहीं, समझ में नहीं आता है। आपको आईफोन 15 आईफोन 14 में भी आपको यही चीज़ आपको मिलेगा, तो आईफोन बैक ग्लास में क्रैक हो गया नहीं तो डिस्प्ले में क्रैक हो गया तो भी सेम ही आपको यही प्राइस देना पड़ेगा। जो आईफोन 15 है तो सेम प्राइस है, चाहे आईफोन 14 है तो भी सेम प्राइस है। इसलिए क्या करता हूँ, आपको बैक ग्लास और टेम्पर ग्लास अच्छे से क्वालिटी का लगा के आपको यूज़ कर सकते हैं। देख नहीं तो इसमें आपको देख सकते हो कि कितना घाटा हो जाएगा आपको। और एक इसमें प्रॉब्लम है कि आपको इसमें आपको रेडी करने के बाद इसमें और एक ऑप्शन आएगा कि आपको मैं दिखाता हूँ कि स्क्रीन में दिखाता हूँ इसमें क्या ऑप्शन आएगा आपको। ये मैं ये सिंगापुर का आपको प्राइस दिखा रहा हूँ कि कितना पे प्राइस रेडी में हो जाएगा बैक ग्लास और टेम्पर जो भी डिस्प्ले का ग्लास है, सेम इंडिया के 426 आपको डॉलर्स में रेडी हो जाएगा वो डिस्प्ले जो है। बाद में मैं कन्वर्ट करके मैं वेबसाइट में दिखाता हूँ कि 426 में कितना रुपये होने वाले हैं। इंडिया में करेंसी को कन्वर्ट किया तो आपको देख सकते हो इधर मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ। कन्वर्ट करने के बाद इसमें गेट क्लिक कर देता हूँ। बाद में आपको देख सकते हो कि thirty five thousand four hundred rupees आपको देना पड़ रही है। यही यही होता है दोस्तों। बाद में और एक ऑथोराइज सर्विस सेंटर से आपको रिपेयर करता है, आपको जेन्युइन डिस्प्ले और जेन्युइन पार्ट्स पर क्या रेडी होके आएगा। बात दोस्तों इधर देख सकते हो, नहीं तो डुप्लीकेट आपको।
और आप बिना एप्पल सर्विस सेंटर से आपको रिपेयर करते तब ऐसा पॉपअप आएगा, जो भी कैमरा डिस्प्ले जो भी आपको आउटसाइड कैमरा कुछ भी आपको आउटसाइड से रिपेयर करते हैं ऐसा अननोन पार्ट डिस्प्ले करके आएगा। ये एप्पल की एक चाल है दोस्तों, कुछ भी आपको ये ओरिजिनल डिस्प्ले लगाने के लिए एप्पल खुद रिपेयर करने के लिए ऐसा कर देता है। देख सकते हैं आप इधर अननोन पार्ट करके आएगा, कैमरा डिस्प्ले जो भी आप चेंज करते हो unknown part, unknown camera, unknown display ऐसा करके आएगा। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।